आज की इस वीडियो में गाइस हम लोग बात करने वाले हैं वीवो के V27 Pro smartphone के बारे में और इसके FuntouchOS 15 based on Android 15 के बीटा अपडेट के बारे में और स्टेबल अपडेट के बारे में। दोनों ही जो अपडेट है ना वो आपको इंडिया में कब तक देखने को मिलेंगे और इस अपडेट के अंदर कौन कौन से नए फीचर है ना वो यहाँ पर वीवो की तरफ से ऐड किए जाएंगे। सो वीडियो को आप लोग यहाँ पर एंड तक वॉच करते रहिए और वीडियो आपको ये पसंद आती है तो आप लोग वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल पे आप लोग पहली बार विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेना ताकि फ्यूचर में जैसे ये अपडेट है वो इंडिया में रिलीज होता है तो इसके रिगार्डिंग जो वीडियो है ना वो आपको हमारे चैनल पे देखने को मिल जाएगी। तो गाइस वीवो की तरफ से X100 Pro और आईकू की तरफ से iQOO 12 है, दो ऐसे स्मार्टफोन है जिनके लिए अभी तक इंडिया में FuntouchOS 15 का जो अपडेट है ना वो यहाँ पर आया है। और V27 series से पहले जो अपडेट है वो आपको वीवो की जो V29 की सीरीज है उसके लिए अपडेट मिलेगा और उससे भी जो नई सीरीज है ना उसके लिए अपडेट आपको थोड़ा पहले देखने को मिलेगा। तो बात करते हैं डायरेक्ट आपको Vivo V27 Pro smartphone के लिए जो अपडेट है ना वो यहाँ पर कब तक देखने को मिल सकता है। तो गाइस इसके लिए आप लोगों को अभी थोड़ा वेट करना है। आप लोगों के लिए जो अपडेट है ना वो यहाँ पर जनवरी का जो मंथ है उसके लिए रोल आउट किया जाएगा, क्योंकि उससे पहले जो अपडेट है ना वो जितने भी वीवो और आईकू के जो फ्लैगशिप स्मार्टफोन है उनके लिए यहाँ पर रोल आउट किया जाएगा। और जो अपडेट आएगा ना जनवरी मंथ के अंदर उससे पहले आपको इस प्रकार का एक फोरम है वो देखने को मिलेगा, जिसको कि अगर आप लोग फील करोगे ना तभी आपके स्मार्टफोन के लिए FuntouchOS 15 का फर्स्ट बीटा अपडेट है वो रोल आउट किया जाएगा। अदरवाइज आपको डायरेक्ट स्टेबल अपडेट मिलेगा। तो बीटा और स्टेबल अपडेट में फर्क बस इतना सा ही है कि बीटा अपडेट थोड़ा पहले आता है और उसके अंदर आपको प्रॉब्लम्स मिलती है, लेकिन फीचर्स हैं वो भी आपको काफी सारे देखने को मिलते हैं। और जो ऑफिशियल अपडेट होता है ना उसके अंदर आपको बग्स काफी कम मिलते हैं और फीचर्स आपको सारे ही देखने को मिलते हैं। तो हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है कि आपको कौन-कौन से नए फीचर हैं वो देखने को मिलते हैं FuntouchOS 15 update के ऊपर। तो आपको लिंक ऊपर आई बटन पे दिखाई दे जाएगी, कंप्लीट वीडियो को वॉच कर लेना। तो वैसे मैं आपको बता देता हूं कौन-कौन से नए फीचर है ना वो यहाँ पर ऐड किए जाएंगे। तो सबसे पहले गाइस इस टाइप के आप लोगों को काफी सारे नए विजेट्स है ना वो यहाँ पर देखने को मिलेंगे FuntouchOS 15 के लोक होम स्क्रीन के अंदर। और साथ ही में आप लोग देख सकते हो आइकन्स की जो डिजाइन है उनको आप लोग चेंज कर पाओगे, हल्का सा आप लोग कस्टमाइज कर पाओगे और इसकी जो साइज है ना वो भी आप लोग इंक्रीज कर पाओगे। जैसे कि अभी ये वाला ऑप्शन है वो सिलेक्टेड है तो आइकन्स आपको कुछ ऐसे दिखाई दे रहे हैं, दे रहे हैं। बाकी आप लोग मिनिमल पे जैसे क्लिक करोगे आइकन्स है वो आपको और भी डिफरेंट देखने को मिलेंगे। तो इस टाइप का आप लोगों को ऐप ड्रॉवर का जो लेआउट है ना वो देखने को मिलेगा FuntouchOS 15 update के अंदर। बाकी इस बार यार कंट्रोल सेंटर के अंदर किसी भी प्रकार का चेंज है वो यहाँ पर वीवो की तरफ से नहीं किया गया है। तो ये जो चीज है ना वो काफी सारे यूजर हैं उनको यहाँ पर पसंद नहीं आई है। बाकी जो अपडेट का लेआउट है वो आपको कुछ इस टाइप का देखने को मिलेगा जो कि आपको FuntouchOS 15 Android 15 है वो यहाँ पे मेंशन किया गया है। होम स्क्रीन के अंदर जितने भी चेंजेस हैं वो आप लोग इस फोटो के अंदर कंप्लीट यहाँ पर देख सकते हो। बाकी काफी सारी आपको प्री इंस्टॉल्ड थीम्स हैं वो मिलेगी, जिनमें से ओरिजिन ओएस के भी आपको काफी सारे आइकन्स की डिजाइन है वो देखने को मिल जाएगी। एओडी के अंदर आपको काफी सारे नए विजेट्स हैं वो मिल जाएंगे, मतलब कि नई स्टाइल है वो देखने को मिल जाएगी। एक तरीके का जो मोड है ना, जिसको कि हम लोग स्नैप मोड कहते हैं, वो आपको कैमरा जो एप्लीकेशन है उसके अंदर मिलेगा और फिंगरप्रिंट की काफी सारी नई एनिमेशन है वो इस अपडेट के अंदर ऐड की गई है। तो इसी टाइप के आपको काफी सारे नए फीचर हैं वो देखने को मिलेंगे। वीडियो हमने ऑलरेडी बना दी है, लिंक आपको ऊपर दिखाई दे जाएगी, कंप्लीट वॉच कर लेना। और वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और जो ऑफिशियल अपडेट है FuntouchOS 15 का वो आपको मिलेगा फरवरी से मार्च मंथ के अंदर, तो कनेक्टेड रहिए। बाकी मैं मिलता हूं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।